नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ गजाला प्रवेन किसकी किस्मत कब कहा और कैसे बदल जाए ये कोई नहीं जानता लंदन के रहने वाले एक शक्स की किस्मत भी रातो रात ऐसी चमकी कि वो लखपती बन गया दरसल शक्स ने सडकों पर लगने वाली एक मार्केट से पुरानी तूटी मुडी चम्मच खरी दी और उसे ऑनलाइन निलामी में 12,000 गुणा ज्यादा दाम में बेच दिया ब्रिटीश टैब लॉइट दसन की रिपोर्ट के मुताबिक शक्स को एक नजर में ही ये एहसास हो कया था कि ये चम्मच कुछ खास है इसलिए उसने इस पुरानी चम्मच को 90 पैसे में खरीद लिया था शक्स ने सरम सेट के सिलवर एक्सपर्ट लॉरेंस ओक्सनर्स से संपर्क किया इसके बाद 5 इंच के इस पुराने चम्मच की जांच की जिसमें खुलासा हुआ कि ये चम्मच चांदी का है इतना ही नहीं चम्मच का डिजाइन तेर्वी शताबदी के रोमन यूरोपियन जो करीब 52,712 रुपए निकली बस फिर क्या था शक्स ने निलामी के लिए चम्मच को ऑनलाइन प्लेट फॉर्म पर डाल दिया जैसे ही आउक्षन शुरू हुआ इस यूनीक चम्मच को लेने के लिए सभी बोली लगाने लगी धीरे धीरे इसकी बोली बढ़ती चली गई इस चम्मच के बदले शक्स को लाखों रुपए ओफर किये गए लेकिन आखिर में इस चम्मच की बोली एक लाख सतानवे हजार रुपए में लगी टेक्स और एक्स्ट्रा चार्जिस जोडते हुए इसकी कीमत दो लाख पार कर गई जो इसे खरीदे वाले आमाउंट से 12, 12,000 गुणा जियादा थी बताया जा रहा है कि शक्स कारबूट मार्किट जाता रहता था वहां उसने एक सेलर के पास से ये चम्मच शौक में खरीद ली थी फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी क कि अपिसाद